अगर आपको लगता है कि आप अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से जीते हैं एंड उसमें सारे डिसीज़न बिना किसी इन्फ्लुएंस के लेते हैं, तो आज आपका भ्रम टूटने वाला है। Hello everyone, my name is Mayank, I am a writer and life explorer and आज हम बात करेंगे कि कैसे हम किसी और से इन्फ्लुएंस होके अपनी ज़िंदगी जीते हैं। आगे बढ़ने से पहले ये जान लेते हैं कि इन्फ्लुएंस होना किसे कहते हैं। इन्फ्लुएंस होने का सीधा मतलब है कि किसी और के प्रभाव में आकर कोई काम करना या अपनी सोच उस तरीके की बना लेना। इन्फ्लुएंस पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरीके का होता है। तो इन्फ्लुएंस होना सही है या गलत है, ये डिपेंड करता है कि इसका इम्पैक्ट आपके ऊपर किस तरीके से हुआ है, क्योंकि इन्फ्लुएंस करने का सीधा मकसद होता है कि आपके डिसीजन मेकिंग पावर को इफेक्ट करना। अगर आप ये सोच रहे हैं कि आप कभी इन्फ्लुएंस नहीं हुए या आपने कभी भी किसी प्रेशर में आकर डिसीजन नहीं लिया, तो ये एक बहुत बड़ा झूठ है जो आप खुद से कह रहे हैं। हमारी करियर चॉइस से लेकर शॉपिंग करते समय हमारे कंज्यूमर बिहेवियर, हमारी लाइफस्टाइल, सब कुछ इन्फ्लुएंस होने का नतीजा होता है। Just think about it. ये कहना गलत नहीं होगा कि इन्फ्लुएंस करके हमारी डिसीजन मेकिंग पावर को ही एक तरीके से हैक कर लिया जाता है। Basically there are four type of influence that I am talking about: social influence, individual influence, family influence and ideological influence. शादी में बहुत खर्चे करने से लेकर किसी पॉलिटिकल पार्टी के लीडर के लिए अपने दोस्त या रिश्तेदार से लड़ जाना, बहस करना, सब कुछ इन्फ्लुएंस होने का नतीजा है। कुछ पॉलिटिशियन बड़े अच्छे से इस चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं। करप्शन करने के बाद इनके फैंस और ब्लाइंड फॉलोअर्स इन्हें एक तरफा डिफेंड करने में लग जाते हैं एंड they know कि इनके जो फॉलोअर्स हैं वो उनका भरोसा इनके ऊपर से कभी नहीं उठेगा। पर ये यहीं तक लिमिटेड नहीं है। मैंने एक्सपेरिमेंट के लिए 15 साल से लेकर 21 साल के बच्चों के प्रोफाइल चेक किए जो Instagram में बहुत एक्टिव रहते हैं। Without any surprise I found कि इन सब के Instagram बायोज, फोटो अपलोड करने के तरीके, photo poses, tone of caption, the way they create videos and content, सब में एक कॉमन पैटर्न था। ये बच्चे जिन लोगों से इंस्पायर और इन्फ्लुएंस होते हैं वो भी सबकी लिस्ट में सेम थे। इन लोगों के बीच में कूल दिखने का एक अनडिफाइंड कंपटीशन चलता रहता है। ये अपने इन्फ्लुएंसर की तरह दिखना चाहते हैं, रहना चाहते हैं और उनकी तरह ज़िंदगी जीना चाहते हैं, क्योंकि इन्हें लगता है कि ऐसा करने से ये कूल हो जाएंगे, ये कूल दिखेंगे। And there is no doubt कि ये कूल दिखने वाला कॉन्सेप्ट वेस्ट से आया है, क्योंकि वो लोग एक अलग तरह की लाइफस्टाइल मेन स्ट्रीम में इंट्रोड्यूस कराना चाहते थे ताकि कपड़ों और एसेसरीज़ के ज़रिए वो बिजनेस कर सके और किसी पर्टिकुलर रीजन की कल्चरल वैल्यू को सप्रेस कर सके। बट इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ बच्चे इन्फ्लुएंस होते हैं और बड़े नहीं। अपने रिश्तेदार या पड़ोसी से जलस होकर एक्सपेंसिव चीज़ें लेना या Instagram पर किसी की शिमला और मनाली की फ़ोटो देखकर एज अ कंपटीशन वहाँ जाने की इच्छा करना भी इन्फ्लुएंस होने का परिणाम है। ये कितना सही और गलत है ये इस बात पर डिपेंड करता है कि इसके पीछे आपकी इंटेंशन क्या है और आपका मंथली बजट कितना है।
पर जब इन्फ्लुएंस करने का डिस्कशन चल रहा हो तो बॉलीवुड को कैसे भुलाया जा सकता है? किसी खास तरीके के कपड़ों का ट्रेंड चलाना, अजीबोगरीब हेयर स्टाइल या बियर्ड रखना, किसी ख़राब वर्ड को इंडियन ऑडियंस में कॉमन करने की बात होती है तो बॉलीवुड एक्टर सेलिब्रिटीज सबसे आगे होते हैं। यही कारण है कि एक फिल्म का कैरेक्टर कबीर सिंह हर दूसरी गली में दिखना शुरू हो जाता है और किसी एक्ट्रेस का पर्टिकुलर लुक इतना पॉपुलर हो जाता है कि लड़कियां खुद को उस जैसा बनाकर Social Media में फ़ोटो अपलोड कर खुद को खूबसूरत और अच्छे दिखाने की रेस में लग जाती हैं। काफ़ी क्लियर है कि बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ और इन एक्टर्स का इम्पैक्ट इंडियन ऑडियंस में बहुत ज़्यादा है और इस चीज़ का फ़ायदा वो बड़े अच्छे से टाइम टाइम पर लेते रहते हैं। एज ए इंडिविजुअल आप क्या करते हैं, किसको फॉलो करते हैं, इससे किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। जब बात होती है बड़ी संख्या में लोगों की किसी एक चीज़ को फॉलो करने की, सो ये सोचने वाली बात है because it can cause a serious blunder to a nation, generation और इट्स कल्चर। एक आइडियोलॉजी को घुमा फिरा कर स्प्रेड कर दिया जाता है और लोगों को ब्रेन वॉश कर उन्हें आतंकवादी बना दिया जाता है। Yes, I am talking about terrorism. हाल में एक रिपोर्ट पब्लिश हुई जिसमें बताया गया कि चाइना बॉलीवुड के ज़रिए खुद की एक पॉजिटिव इमेज दिखाकर ये मैसेज स्प्रेड करना चाहता है कि उसकी कम्युनिस्ट गवर्नमेंट कितनी अच्छी है और बाकी देशों को भी कम्युनिस्ट गवर्नमेंट बनाने के या अपने देश में कम्युनिस्ट गवर्नमेंट इंट्रोड्यूस करने के बारे में सोचना चाहिए। थिंक अबाउट it कि ये कितना डेंजरस हो सकता है। देखिए, खुद को पूरी तरह इन्फ्लुएंस होने से नहीं बचाया जा सकता। हम हर रोज़ किसी ना किसी तरीके से इन्फ्लुएंस हो जाते हैं, मगर ज़रूरी ये है कि आप जैसे भी इन्फ्लुएंस हो वो आपकी लाइफ को पॉजिटिवली इम्पैक्ट करे और सोसाइटी को एक अच्छा मैसेज दे। आप जो भी काम करते हैं, जैसी भी थिंकिंग रखते हैं, उन सबको एक बार बैठ के सेल्फ एनालाइज कीजिए कि आप ऐसा क्यों करते हैं, ऐसा क्यों सोचते हैं। एक लंबे इवोल्यूशन के बाद हमारे पास इतना डेवलप्ड ब्रेन आया है कि हम सारे डिसीजन सोच समझ कर ले सकते हैं। अगर इसके बाद भी आप किसी और से इन्फ्लुएंस होकर अपनी लाइफ को नेगेटिवली इम्पैक्ट करेंगे तो इससे बुरा आप अपने साथ कुछ नहीं कर सकते। So that's all for today. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और आपको लगता हो कि इस वीडियो से आपको कोई वैल्यू मिली है तो मेक श्योर कि आप ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें, खासकर उन लोगों के साथ जो ईजीली इन्फ्लुएंस हो जाते हैं या मैनिपुलेट हो जाते हैं। If you like the video then give me a thumbs up and subscribe the channel. Thanks for watching. See you soon in another video.